तो हमने क्या देखा था ठाइप टाइप संपरफ दो ठाइप के होता है और पहला हमने देखा था कुन सा एक्सियल। कुन सा ओललेपिंग एक्सियल। candle क्षेड ओललेपिंग डेहीं? ध्रक्नेगों क्या होता है Cast Tun metre सतनुरम देखें अक्सियल। एक एक एका एक्साइडवेश तो एक्सेर्ट ऑबिटल घांग क्या होता है जैसे मैं यह मुद्धिंग की बात करता हूं इस अंगे शेशस फिक्स भी यह आपका सब्सक्राइब ईच्छ और यह और विट्ल कैना सब्सक्राइब पी एक्स इसको हम यह जो रिक्स्तें ऑप के वेवसमेटर को शो करता है तो इसकी हम जो करते यह प्लस और माइनस ढूसरा आ गया ज कि यह मानले पी एक्स क्वा चाहिए यह प्लस और यह मैनल यह मीनल एक लोग माइनस जब यह आपस मों अबलाइब करेंगे तो देखो क्या होता है कुछ इस तरह को ऑवर्लैपिंग रीजन बन जाएगा यह ऊर्बिन क्या किलाएगा ओवर्लैपिंग रीजन रीजन तो देखो इसको पने रापत में क्या हो रही है किसके त्रू एक्सिस के ठीक है तो इसको बोलता है एक्सियल ओवर्लैपिं क्योंकि यह किसके तुर मिल रहे एक्सिस के त्रूं मिलने नेश्ट हम बात करते हैं किसकी साइड़े वेड़ेश ओड़ेशन होता है क्वाइशन होता है साइडरल ओट लेपिंग या साइड़ेशन पहल पहलेशन होता है कौन सी ओवर्लैपिंग, साइडवेज, ओवर्लैपिंग, तो देखो इसमें क्या होता है, मान लिया कि मैं यह जैड एक्सिस है, और मैं यहाँ पर और्बिटल ले रहा हूं, इसको नाम दूगा हो, पीजैड ठीक है, यह प्लस साइन ले लो और यह माइनस साइन ले लो, इसस से कमबाई होने आरा है, दूसरा कोई जैड एक्सिस वाला बिझेड ओर्बिटल प्लस साइन और माइनस साइन, जब यह आपस में ऑवर्लैप करेगा, थीक है, जब यह आपस में ऑवर्लैप करेगा, तो देखो, क्या होता है, कुछ इस तरह से ओवर्लैप करेगा, यह एक और यह दूसरा दीत है ठीक है यहां पर यह nucleus यह दोनों तरफ का nucleus है ठीक है इसको बोलते ही क्या sideways overlapping sideways overlapping ठीक है अब आप देखो इस sideways overlapping के through pi bond का formation होता है अब आपको बताना यह है कि आपका सिग्मा बॉन्ट ज्यादा कि effective overlapping करता है या पाई बॉन्ट ज्यादे effective overlapping करता है आप खुछ सोचो एक सड़क पर एक सड़क पर एक जीप इस साइड से आ रही है दूसरे opposite direction से दूसरी जीप आ रही है और यह दोनों आमने सामने bonnet के side से टक्रा जाता है तो क्या होता है यह दूसरे के अंदर घुछ जाते हैं इनको अलग अलग करना बड़ा मुश्किल होता है जानमाल की हानी भी ज्यादा होती है ठीक है लोग जादा से जादा वापर हाम होने की possibility वहाँ पर होती है ठीक है वहाँ पर बहुत स्ट्रॉंग होई है दोनों जीप धड़ाक से एक दूसरे में क्या होगा है बिढगा है अंदर की तरफ गुस गाए लानी पड़े कि इनको अलग करने के लिए और लोग बाद मरे भी जादी है ज्यादा पावर्फुल अच्छा अब क्या हुआ अब जीप इदर से दूसरे एक सिनर्व और एंजिन करो एक यहां से आ रही है पहले तो यहां पर ज्यादा हानी होगी या तक रहते हैं वहां पर नहीं हो थी इसका सिगमा बॉंड जो एक दूसरे से से एक्सिस पर आके टकराते हैं यह वह इसको आपको क्या याद रखना है यहां पर Axial overlapping के through Axial overlapping के through Sigma bond का formation होता है जो more stable होता है More stable ठीक है? या more strong More stable और more strong bond का formation करता है कोन? Sigma bond Pi bond जो होता है वो less stable Less stable less strong या weak होता है थोड़ा compared to sigma bond आती है बाव समझ में तो overlapping कितने type के होता है? दो type के होंगे पहली बात overlapping होता क्या है? जब दो atoms एक दूसरे के पास में आते हैं वेल टो atoms come close to each other for forming of bond then the atomic orbitals of both atoms combines to each other and this phenomena is known as overlapping and due to this overlapping more overlapping means more strong bond more overlapping means more strong bond there are two types ये कितने type के हो सकते हैं? there are two types first one is axial overlapping जिसमें दो log जो होते हैं वो आमने सामने से टकराते हैं एक ही एकसिस पर आते हैं ठीक है? और आमने सामने से टकराते हैं और axial overlapping होती है जिससे sigma bond का formation होता है जो ज्यादा stable होता है ज्यादा strong होता है जबकि sideways overlapping क्या होती है एक तो एसे आ रही है और एक एसे आ रहा है sideways overlapping इतना strong नहीं बनाता है इसके through pi bond का formation होता है जो less stable है less stronger clear तो यह overlapping का छोटा सा concept है आपको इसको ध्यान रखना एच्छी तरह से कि कितने type की overlapping हो सकती है there are two types of overlapping ठीक है ठीक है चलो देखो एक और बात ना समझाना चाहता हूँ कि overlapping होने क्लिए एक condition और ज़रूरी है first if same sign overlap if same sign overlap if same sign overlap अगर same sign क्या करते हैं overlap करते हैं then it is called positive overlapping positive overlapping अगर same sign overlap करते हैं जैसे याँ प्लस और प्लस आपस में overlap करते हैं तो ऐसे overlapping को positive overlapping बोलते हैं और इस overlapping की वज़े से बोल्ड में strongness बढ़ती है positive overlapping होगी मतलब बोल्ड को स्ट्रॉंग करेगा ठीक है इस इस ओपोजिट साइड इस ओपोजिट साइड इस ओपोजिट साइड ऑवरलैप अगर ओपोजिट साइड ऑवरलैप करते हैं तो इस ओपोजिट साइड ऑवरलैप करते हैं तो इस तरफ प्लस इस तरफ माइनस तो इनके बीच में जो overlapping होगी उसको क्या बोले है positive overlapping या फिर मैं ऐसे भी बोल सकता हूँ यहां पर माइनस प्लस और इधर भी माइनस प्लस तो माइनस माइनस के बीच में जो overlapping होगी that is positive overlapping प्लस प्लस के बीच में जो overlapping होगी that is also called positive overlapping but in the case if opposite sign overlap जैसे इसका प्लस इसके माइनस से overlap कर रहा है इसका प्लस इसके माइनस इस ऑर्बिटल का positive sign इस ऑर्बिटल के negative sign के साथ overlap कर रहा है तो इसको बोलतर नेगेटिव overlapping और इससे bond के strength क्या हो जाएगी कम होती जाएगी ठीक है आती है वाग समझ में एक तीसरे टाइप के overlapping और होती है कि तीसरे टाइप के overlapping और होगी डैटेस पॉल 0 overlapping जीरो overlapping जीरो overlapping से कहने का क्या मतलब है तो overlapping ही नहुका है जैसे एक z axis से p z आ रहा हूं ठीक है यह plus sign यह minus sign और दूसरे orbital जो है वो x axis से आ रहा हूं यह p x यह इसका plus sign यह इसका minus sign तो आप बताओ क्या लॉब आपस में मिल पा रहे हैं क्या कि देखो positive overlapping का मतलब ऐसा होना अगर आप इस उंगलियों को plus sign मानो इसके पीछे किसे को minus sign मानो तो यह तो positive overlapping यह एक का plus दूसरे plus के साथ इससे bond के strength बढ़ेगी दूसरा negative overlapping मतलब एक का plus sign दूसरे का minus sign पर लॉब तो आपसे मिल रहे तो यह bond को थोड़ा भी कर देगा पर overlapping हो रही है तीसरा यह a से आ रहो एकसे से और यह y एकसे से रहो यह z एकसे से रहो तो देखो कहाँ पर मिल रहा है इसका लोब यहाँ पर और यहाँ पर है बीच पह नूखलेस है तो यह electron तो जाके बनता हूं एस और्बिटल में जीरो औरलैपिंग केस नहीं बनता क्योंकि एक और बिटल स्पैरिकल एक कहीं से भी आजाओ उसको इलेक्ट्रॉन मिल जाएंगे ठीक है अब बताओ आपको केस हैं चलो इसको कोपी कर लो आप कि अब कि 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 क्या दो जोलाए पिलिए लिए कि इसना हुआता हम झाल है आपके पास यह सब्सक्राइब करेंगे तो कौन सब्सक्राइब करेंगे पॉजिटिव और यह क्योंकि प्लस साइन के साथ और अच्छा अगर मैं प्लस को माइनस के साथ तो यह कैसा होगा आपका नेगेटिव और ठीक है अगर मैं प्लस और प्लस आपसे मिलेंगे तो वापिस कौन सी होगी पॉजिटिव और लाकिंग होगी अच्छा यहां पर मैं प्लस ले लेता हूं और इसको थोड़ा कर दूँ यह माइनस यह प्लस ठीक है वापिस वही प्लस ही है क्योंकि एक्सस तीस आ रहा है यह सो अरबिटल तो यहां पर कुन सी ओवरललापिंग होगी और ऑप ञेटियों मतलब यह माइनस में अलग लग हो सकते हैं प्लस में माइनस में इलक्ट्रों का डायरेक्शन पर डिपेंड करता ही और यहां पर माइनस यहां पर प्लस तो वापिस कौन सा हो जाएगा पॉजिटिव और वापिक है चलो अगर मैं यहाओ पर्लस लेता हूं और यहां पर मैं यहす पंध लेग bringing ओगी जी कि अवंबसे मिली मीडी है यह कोंजय से जीरो ऑवरलापिक हुआ कि माल वर यह 2 पी जैड़ अच्छे यह प्लस और मैं वाई एक्सिस पर लेक्या हूँ यह आपका येक्सिस के साथ PY तब भी कौन के अवरलैपिंग होगी जीरो अवरलैपिंग ठीक है आप खुश वोचो जैसे मैं आप करता हूँ यह आपका एस और बिटल है अब देहो अगर यह एस एक्सिस से आ रहा है यह आपका पी एक्स यह एस ओर एका ओइगा तो ओर लेपिंग होगी साइज और अब यह एस आ रहा है और यह ney räसे है जहाई सै मय लेतें हैं तो बताओ हो रहा जो तो तो ढराए यह नीं रहा नहीं तो एक से आरहा है तब फोटिटिव यह नेकटिव लापक पर हो रही है एक तो जीलो ऑफिंग अच्छा वाई-स अगा तो तब भी बीच में टक्रा रहा है लोग से नहीं टक्रारा तब पोनकी ओवर लैपिंग होगी जीरो ओवर ले चैनि यह वाइस रहा हूं एसे अभी से बता रहा था अगर आपका S ही Y-axis ना रहा हूँ ठीक है और P भी Y-axis में हो तब भी overlapping possible ठीक है तो आपको सामने देगा ज्यों भी axis होगा वह सामने देदेगा अच्छा यह प्लस यह माइनस और यह प्लस और माइनस तो बता कौन सी overlapping होगी positive overlapping होगी और अगर मैं स्कूलटा करेंगो तो यह प्लस माइनस और इदर माइनस प्लस तब कौन सी overlapping होगी negative overlapping होगी क्योंकि से माइनस मिल रहा है माइनस से प्लस मिल रहा है फूच से कभी-कभी आपसे question में पेपर में पूचा जाता है ठीक है यह कौन सी overlapping है तो आपको ध्यान सबकर रखना है क्लियर चालो नेक्स आम देखें यह प्लस यह माइनस और यह प्लस और यह माइनस कौन सी overlapping जीरो overlapping यह नहीं रहा है देखो यह माल यह पी एक्स है और यह पी जय वाई है ठीक है इसको पी वाई माल लो और इसको पी एक्स माल लो आपको ध्यान और यह पी जैट तो बताव कौन सी overlapping होगी तब भी जीरो overlapping होगी हाथ यह समझ में अगर मैं पी वाई ले ले लेता हूं और दूसरा भी पी वाई ले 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 लेता हूं तब कौन सी होगी या तो पॉजिटिव या नेगेटिव पॉजिटिव ओवर्लैपिंग माइनस माइनस नेगेटिव ओवर्लैपिंग ठीक है पी ले ले लेता हूं और इधर पी जैड ले लेता हूं तो जीरो ओवर्लैपिंग होई नहीं सकती होगा एक लियर चल्लों आगे देखें और थोड़ा बहुत आपका डी ले ले लेता डी एक्स यह डी और बिटल ले लेता यह प्लस प्लस माइनस माइनस और यह तो आपका कौन सा है डी एक्स स्वायर वाइस प्वायर और यहां का राएक सब्सक्राव कौन है डी वाँ ऑफ्लस ठीख है इसी के साथ यहां पर एक और इसका लगा लेता हूं मालिया की अगार की और 20 माइनस यह पीकस。 हुआ है और एक अपर ले लिए दे चल्वारल में बताओं लित्यों के साहách झाल झाल